Hello students, today we will learn about textbook exercise question number 5 of chapter 7 Conservation of Plants And Animals Class 8 CBSE और NCERT Science. Students, आज हम इस चैप्टर का क्वेश्चन नंबर 5 समझेंगे और उसे लर्न करेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 में स्टूडेंट 6 पार्ट हैं, सभी पार्ट्स का आंसर हमें ब्रीफ में देना है, यानी 2 और 3 लाइंस में। फर्स्ट पार्ट में स्टूडेंट्स पूछा गया है why should we conserve biodiversity, कि हमें बायोडाइवर्सिटी को कंसर्व यानी कि प्रोटेक्ट क्यों करना चाहिए। वाई शुड, क्या नीड है, क्या ज़रूरत है हम कि बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करें। Biodiversity is the variety of all plants, animals and microorganisms. कि स्टूडेंट्स बायोडाइवर-, बायोडाइवर्सिटी में क्या-क्या शामिल है? सभी प्लांट्स शामिल हैं, एनिमल्स एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, सभी बायोडाइवर्सिटी कहलाते हैं। We should conserve the biodiversity because it is very important for all living organisms and also our also for environment. क्योंकि स्टूडेंट्स जो प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, सभी एक दूसरे पे डिपेंड हैं। तो इसीलिए स्टूडेंट्स सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए इम्पोर्टेंट रोल है बायोडाइवर्सिटी का, और हमारे इन्वायरमेंट के लिए भी इनका इम्पोर्टेंट रोल है। So we should conserve it from being extinct. इसीलिए स्टूडेंट्स हमें इसको प्रोटेक्ट करना होगा ताकि ये एक्सटिंक्ट यानी समाप्त ना होने पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स बी नंबर पार्ट में प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट से are also not completely safe, कि जो फॉरेस्ट प्रोटेक्ट किए गए हैं वो भी पूरी तरह से कंप्लीट सेफ नहीं है फॉर वाइल्ड एनिमल्स के लिए। वाई, इसका क्या रीजन है स्टूडेंट्स कि प्रोटेक्शन देने के बाद भी फुल्ली कंप्लीटली सेफ नहीं हो पाते हमारे wild animals. The protected forest are also not completely safe for wildlife because illegal poaching, poaching यानी हंटिंग, यानी कि गैर कानूनी तरीके से वाइल्ड एनिमल्स को पकड़ा जाता है, उनका शिकार किया जाता है, takes place at large scale in these areas. कि स्टूडेंट इन एरियाज में आज भी लार्ज स्केल पर इलीगल पोचिंग की जाती है वाइल्ड एनिमल्स की, उनका शिकार किया जाता है और उन्हें उनके जो हड्डियाँ हैं या मांस उनको विदेशों में भेजा जाता है, बेच दिया जाता है। इसीलिए स्टूडेंट्स फॉरेस्ट हमारे प्रोटेक्टेड नहीं है। There is a need to make strict rules against poaching. इसीलिए पोचिंग के खिलाफ यानी इलीगल हंटिंग जो होती है उसके खिलाफ सख्त रूल बनाने की आवश्यकता है, तभी ये हमारे फॉरेस्ट प्रोटेक्ट हो सकते हैं। Next student, some tribals depend on the jungle. How? कि कुछ जो ट्रिबल्स हैं, ट्रिबल स्टूडेंट्स जो पीपल फॉरेस्ट के बिल्कुल आसपास या फॉरेस्ट के अंदर ही रहते हैं, जंगल के बिल्कुल नियर रहते या जंगल में ही अपने शेल्टर बनाकर रहते हैं, उनको ट्रिबल्स कहा जाता है। So students some tribal depend on the jungle, वो जंगल पे डिपेंड करते हैं। हाउ, कैसे डिपेंड करते हैं student? Some tribals depend on jungle for their food, कि अपने फूड के लिए डिपेंड करते हैं, क्लोथ्स, क्लोथ्स मटेरियल के लिए डिपेंड करते हैं, शेल्टर रहने का जो स्थान है, होम है, उसके लिए डिपेंड करते हैं, वुड के लिए, फ्यूल के रूप में जो वुड यूज करते हैं उसके लिए डिपेंड करते हैं, मेडिसिन से एंड अदर रिक्वायरमेंट की जो जड़ी बूटियाँ हैं और उनकी जो दूसरी रिक्वायरमेंट्स हैं, ज़रूरतें हैं, इन सब के लिए स्टूडेंट्स जो ट्रिबल्स जाति के लोग हैं वो जंगल पर ही डिपेंड करते हैं। Next students, what are the causes and consequences of deforestation. Chapter में भी हमने इसको डिटेल में स्टडी किया था कि डिफॉरेस्टेशन के कॉजेज यानी लार्ज स्केल पर ट्रीज की कटिंग की जाती है, लेकिन उसका रीजन क्या है, कॉजेज क्या हैं, क्या कारण हैं, एंड कंसिक्वेंसेज और इसके रिजल्ट क्या निकलते हैं। अगर डिफॉरेस्टेशन हो रहा है तो उसके क्या रिजल्ट हमारे सामने आएंगे। So student, the main cause of deforestation is a urbanisation. Urbanisation यानी कि जो शहर बसाए जा रहे हैं, एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन और इंडस्ट्रियां बनाई जा रही हैं, उसके लिए ही डिफॉरेस्टेशन किया जा रहा है। तो मेन कॉज है अर्बनाइजेशन एंड इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब कंसिक्वेंसेज क्या होगा? The consequences यानी जो रिजल्ट निकलेगा इसका आर सोइल इरोजन, क्योंकि जो ट्रीज हैं वो सोइल को जकड़े रखती हैं, लेकिन ट्रीज कट कर देंगे, डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा तो सोइल की जो अपर लेयर है, टॉप लेयर है, वो इरोजन हो जाएगी, यानी कि कट जाएगी, सोइल इरोजन होना स्टार्ट हो जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि एयर में, इन्वायरमेंट में सी ओ टू की क्वांटिटी बढ़ जाएगी, जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए खतरा है। And depletion of ground water, और ग्राउंड वाटर डिप्लेशन यानी डिक्रीज हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स, ये है consequences of a deforestation. Next है what is a red data book, कि रेड डाटा बुक क्या है? Red data book is a source book, कि एक ऐसी सोर्स बुक है which keeps a record of all endangered species, जिसमें सभी एंडेंजर्ड स्पीसीज का रिकॉर्ड रखा जाता है। स्पीसीज में स्टूडेंट्स प्लांट्स भी शामिल होते हैं एंड एनिमल्स भी। तो स्पीसीज का मतलब है plants and animals. What do you understand by the term migration, कि माइग्रेशन वर्ड से हम क्या समझते हैं? कि migration is a movement of species, कि मूवमेंट होना यानी वन प्लेस से अनदर प्लेस पे चले जाना माइग्रेशन कहलाता है। Migration is a movement of a species, specially birds. कि स्पीसीज में वैसे तो प्लांट एनिमल सभी शामिल, लेकिन प्लांट कभी माइग्रेशन नहीं करते और एनिमल भी कम ही माइग्रेट करते हैं। स्पेशली जो बर्ड्स हैं स्टूडेंट्स, उनको माइग्रेशन करना होता है, वही ज़्यादातर माइग्रेट करते हैं, यानी वन प्लेस को छोड़कर दूसरे प्लेस चले जाते हैं। कि फ्रॉम देयर ओन हैबिटेट, कि अपने हैबिटेट से टू अदर हैबिटेट्स, दूसरे हैबिटेट चले जाते हैं for a particular time period, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए ही जाते हैं, हमेशा के लिए नहीं जाते, क्योंकि वो फिर वापस अपने ओन हैबिटेट भी आ जाते हैं। फॉर ए स्पेसिफिक पर्पज, और उनको माइग्रेशन करने का स्टूडेंट एक स्पेशल पर्पज होता है, इसीलिए वो माइग्रेट करते हैं। लाइक किस तरह के पर्पज? ब्रीडिंग के लिए यानी रिप्रोडक्शन करने के लिए, सर्चिंग ऑफ फूड एक्सेट्रा, इस पर्पज के लिए स्टूडेंट्स वो माइग्रेट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहाँ तक आज क्वेश्चन नंबर फाइव को आपने अपने फेयर नोटबुक में राइट करना है, प्लस लर्न करना है, और लर्न करके लिख कर देख सकते हैं या घर पर किसी को सुना सकते हैं। Okay student, thank you.